नमस्कार, CGNewsplus24 में आपका स्वागत है। सबकी बात सच के साथ। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर।
मोदी सरकार तीन के पहले सौ दिन में तीन लाख करोड़ की इंफ्रा प्रोजेक्ट को मंजूरी, बुनियादी ढांचे पर होगा सबसे ज्यादा निवेश। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दो तक भारत को विकसित राष्ट्र बनाने का लक्ष्य रखा है। इस लक्ष्य को हासिल करने के लिए सरकार कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही। देश में कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने, आर्थिक विकास और रोजगार सृजन के लिए पीएम मोदी की अगुवाई वाली सरकार ने अपनी तीसरे कार्यकाल के पहले सौ दिनों में तीन लाख करोड़ की इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को मंजूरी दी गई है। सरकार ने बुनियादी ढांचे में पंद्रह लाख करोड़ रुपए निवेश करने की योजना बनाई है। पिछले महीने पीएम मोदी ने महाराष्ट्र के पालघर जिले में छिहत्तर हजार करोड़ रुपए की लागत वाली वधावन बंदरगाह परियोजना और कई अन्य विकास परियोजनाओं की आधारशिला रखी थी। बुनियादी ढांचा क्षेत्र के लिए ग्यारह दशमलव ग्यारह लाख करोड़ रुपए का बजट केंद्रीय बजट में राजमार्गों, बंदरगाहों, रेलवे और बिजली संयंत्रों सहित बुनियादी ढांचा क्षेत्र के लिए ग्यारह दशमलव ग्यारह लाख करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया है। इससे विकास की रफ्तार और तेज होने के साथ ही रोजगार के अवसर भी सृजित होंगे। सरकार ने बनाई पूंजीगत व्यय की योजना। सरकार ने अगले दशक में बंदरगाहों की क्षमता और बुनियादी ढांचे के लिए पूंजीगत व्यय की योजना बनाई है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के लिए बजटीय आवंटन पिछले एक दशक में आठ गुना से अधिक बढ़कर वित्तीय वर्ष 2025 में दो दशमलव सात लाख करोड़ हो गया है। अगले दिन चार वर्षों में एयरपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर में निवेश भी लगभग पचपन हजार करोड़ रुपए से साठ हजार करोड़ रुपए रहेगा।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए cgnewsplus24।